सब्सक्राइब दोस्तों किंग फोटेक इंडस्ट्रीज में आपका स्वाधत है मेरा नाम विकास शर्मा है आज हम आपके लिए बहुत ही किफायती और सस्ता बिजने स्टार्ट अप लाएं है स्टार्ट के लिए इस समय बीन की डाल को अलग करने की मशीन से और जिसेसे brought पनीद में करवापन नहीं इसके बाद कुछ खंटों के लिए इस सोयावीन की डाल को इसी बर्तन या प्लास्टिक के टप में धिगो दें। भीगने के बाद सोयावीन की डाल में एक अनुपात साथ के रेशियो में पानी डालेंगे यानि की एक किलो सोया डाल में 7 लीटर पानी डालें। इसके बाद सोया मिल्क ग्राइंडर की मशीन की सहायता से सोया डाल का दूद बना लेंगे। दूद बनाने के बाद इस दूद को सोया मिल्क प्लांट यानि सोया मिल्क स्कीमर और कुकर के द्वारा गर्म कर लेंगे। इस सोया मिल्क प्लांट से दूद बहुत तेजी से गर्म होता है जैसा कि आप जानते हो स्टीम से दूद जल्दी गर्म होता है दूद को गर्म करके फिर ठंडा करने के बाद इसमें केमिकल या कोई भी एसेटिक अमरे डाल दो जिससे दूद भच जाए फिर एक साफसी धोती या कपरा में डाल कर पनीर प्रेस मशीन से कुछ देर तक दबा दे इस तरह आपका सोया पनीर या तोखु पनीर तयार हो जाएगा आप बाजार में सोया डाल का फ्लेवर मिल्क आदी और भी प्रोड़क्ट बना कर बेच सकते हो अधिक जानकारी के लिए प्लेनेट बाबा पर कॉल करें या आप हमें इमेल भी कर सकते हो अधिक जानकारी के लिए प्लैनेट बाबा डॉट कॉम या किंग फोर्टेक इंडस्ट्रीज डॉट कॉम पर विजिट करें और अधिक जानकारी के लिए वीडियो के दिस्रिप्शन को देखें यदि आपको दूठ की मशीन जैसे बल्क मिल्क कूलर, मिल्क एटीम मशीन,ोया मेकिंग मशीन, घी मशीन, दही मेकिंग मशीन, øgy मिल्क प्रोसेसिंग प्लाउड, मिल्क क्रीम, सेपरेटर, मिल्क अनलायजर, दूठ की बतले, दही के दब्बे, मिक पाउच पैकिंग मशीन, जोड मिल्क टैंकर, स्टील टैंकर, वाटर टैंकर आधी मशीन भी हम निर्माता है। हम मशीनों के मनुफक्चर हैं, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ।